दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम पड़ी खवरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं बड़ी कवर पटना के सड़कों पर निकले सियम नितिस का बिहार में फिडबेक के आदार पर अनलोग टू पर निड़ने लेंगे जहां मुक्यमंत्रे नितिस कुमार ने कहा कि अभी लोकडाउन खतम हुआ है नाइट करफियों जारी है कुछ परतिबन लगाए गये हैं लोगों को सुविदाय दे जारी है लोग गाडलाइन का पालन करते हुए मास्क पानेंगे तो यहां उनके हित में होगा अभी एक सपता के लिए उनलोक किया गया है आगे का निर्नाई सबी से मिले फिद्वेक के आदार पर लेंगे एक बर फिर हम निकलेंगे और उनलोक वन का जाजा लेंगे आगली बड़ी खबर बिहार के बेटियों के लिए अच्छी खबर इंजिनेरिंग में इसी साल से मिलेगा 33 फिजदी आरक्चन का लाव ज्यानिति सरकार ने बेटियों को इंजिनेरिंग और मेडिकल में 33 फिजदी आरक्चन देकर एक बड़ा फैसला किया था लेकिन अब बि केबिनेट के मनजूरी मिलने के बाद इसे लागो कर दिया जाएगा सुत्रों से मिली जानकारे के मुताबिक बिदी विवाग प्रस्ताव को तियार करने में जुटा हुआ है और इसे जल्दी केबिनेट के मनजूरी के लिए भेज़ा जाएगा अगली बड़े कबर बिहार में अब सरकारी प्रिनर्सरी स्कुल बनेंगे एक लाग पंद्रा हजार आंगन मड़ केंद्र, केल खेल में होगी बच्चों की पढ़ाई जिए अबिहार के निति सरकार सब 1,15,000 आगनवाडे केंद्रों को प्री नर्सरी और नर्सरी स्कूल में तब्दिल करने जा रही है सरकार ने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है यो कहीं कि चालू सक्षिनिक सत्र से प्रदेश भर के आंगनमाडी केंद्रों का संचालन अब प्री नर्सरी और नर्सरी स्कूल के रूप में होगा और यहां 46 लाग बच्चे विदारती होंगे नई राष्टिय सिक्चा निती पर अमल करते वी निती सरकार आंगनमाडी केंद्रों को जल दी प्री नर्सरी और नर्सरी स्कूल की मान्यता देने जा रही है सिक्चा मंत्राले वा महिला बाल विकास मंत्राले ने इसे लेकर सहमाती दे दी है साथ आंगनमाडी केंद्रों पर कारेरत सेविकाव को प्री नरसरी में दाखिल बच्चों को पढ़ाने सिखाने सम्मंदी प्रसिक्चन भी दिया जाएगा प्रसिक्चन में इन्हें बच्चों को खेल-केल में पढ़ाने का तरीका बताया जाएगा इन्हें सिखाया जाएगा कि कैसे गीत कविताय और कहानिया सिख्चा का आधार बन सकती है साथ यांगन बड़े सेविकाओं को यह भी बताया जाएगा कि उनके कायर का मुल्लकन कैसे किया जाएगा ताकि वे ये सुनिचित कर सके कि उनका पढ़ाया हुआ बच्चों की समझ में आया भी या नहीं बड़े कबर अगले सप्ता से सुरू होगा इंटर दाकिला का ओनलाइन आवेदन जिहां इंटर में दाकिला लेने के लिए चात्र चात्राओं को अगले सप्ता से ओनलाइन आवेदन का मौका मिलेगा बिहार बोर्ड ने 13 जून तक स्कुल कोलेजों को आवांटिद सिटों पर अपति दर्ज कराने को कहा है इसके बाद ओनलाइन आवेदन शुरू होगा एक चात्र को कम से कम दस कॉलेज या स्कुल में आवेदन करने का विकल्प मिलेगा बिहार बोर्ड द्वारा कला विज्ञान और वानिज तिनों संकाय में जिलावार सिटे आवंटिद कर दी गई है इससे चात्र अपने ही जिला में आवेदन कर पाएंगे बोर्ड की माने तो ओनलाइन आवेदन के बाद तीन नमांकन सुची जारे की जाएगी ओनलाइन आवेदन करने का मोगा एक ही बार मिलेगा इसके बाद चैन सुची जारे की जाएगी प्राथम चैनिज सुची में सामिल चात्रों को पहले आवेदन करने का ही मोका मिलेगा चात्रों को इस्पोर्ट नमाकर लेने का मोका कॉलेज में मिलेगा बड़ी कवर अलपेजी ग्राहों के लिए बड़ी रहात किसी भी डिस्टूबेटर से भरवा सकेंगे सिलिंडर ये है तरीका जी हाँ सरकार ने LPG रिपिल की potability को मंजूरी दे दी है यानि अब आप अपना LPG सिलेंडर किसी भी distributor से रिपिल करवा सकेंगे मतलब अगर आप अपने तेल मार्केटिंग कमपनी के मौज़दा LPG distributor से कुछ नहीं है तो आप उसकी जगा कोई दूसरा distributor चुन सकते हैं कापी समय से इस मुद्दे पर चचा हो रही थी अब इसे मंजूरी दे दी गई है आपको वदा दे कि पाइलेट प्रोजेक्ट के तोर पर इसको चर्णिगर कोयम बटूर गुडगा पुने और राची में लॉंच किया जाएगा जल्दी राज बिहार में भी इसे लागू किय जाएगा बड़े कपर मांजी तेज परताब की मुलाकात पर स्यासी हलचल तेज अचानक पूर्व सियम जितरव मांजी के आवास पर पहुचे लालो यादव के बड़े बेटे तेज परताब बंद कमरे में 40 मिनट हुई बात जिया बिहार के पूर्व सियम जितरव मांजी से मिलने लालो यादव के बड़े बेटे और आरजडी विधायक तेज परताब यादव पहुच गए बंद कमरे में दोनों नेताओं ने 40 मिनट तक आपस में बात की ये मुलाकात बिहार के राजनिती में हलचल पैदा करने के लिए काफी है जितरव मांजी हाली के दिनों म जिस तरह से आरजडी सुप्रेमो लालो यादव के प्रति प्रेम दिखा रहे हैं उससे साब लगता है कि उसका मन अब NDA से उबने लगा है मुलाकात के बाद तेज परताब यादव जितर मांजी साथ में बाहर निकले बाहर निकलते ही मांजी ने कहा कि NDA में सब कुछ ठी हैं इनसे अक्सर मार्ग दर्सवन मिलता रहा है दूसरी तरफ जनम दिन पर लालो यादव ने दिया पार्टे नेताओ को मंत्र चिंता मत करिये जल्द गिरेगी बिहार की NDA सरकार जिहा अपने चोहतरवे जनम दिन के मोके पर राज़त सुप्रेमो लालो प्रसाद यादव ने अपने पार्टे के नेताओ को मेसेज दिया है दिल्ले में मौजोद लालो यादव ने अपने पार्टे के नेताओ को कहा है कि चिंता मत करिये बिहार की NDA सरकार जल्द ही गिरने वाली है लालो ने RGD की चुनिंदा नेताओ से मुलाकात की है और उन्हें आगे के मंत्र आपको बता दी कि लालो यादव से मिलने के बाद आरजडी के राष्ट्य महा सचेव स्याम रजक ने कहा कि बिहार की एंडिये सरकार जल्द गिरने वाली है हाला कि लालो यादव कोई जोड तोड नहीं करने वाले है लेकिन एंडिये में जो आंत्रे घमासान मचा है उसे सरक कार की जादा दिन चलने की कोई सम्हावना नहीं है बड़ी खबर जमीन के दस्तावेज के लिए आप नहीं दोड़ना पड़ेगा खतियान और नकसा घर बेठे मिलेंगे जी हाँ सबी अंचलों में बन रहे रिकोर्ड रूम के संचलन की नियामावली बोमी सुदार विभा घर बेठे ही वह ओनलाइन दस्तावेज निकाल सकेंगे राजस्वी अवम वमी सुदार विभाग अगले माहने तक नियामावली तयार कर लेगा उसके बाद लोगों को दस्तावेज उबलब्त कराने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी जहां भी रिकोर्ड रूम तयार हो है वहाँ जल्द इसे एक्टिव कर दिया जाएगा इसके लिए डाटा एंट्री ओपरेटर का नियोजन बेल्ट रूम के मैदम से किया जा रहा है सभी जिलों में अपर समाराता अधोनिक रिकोर्ड रूम के लिए नोडल अधिकारी बनाएगा है इसके साथ आपकी जानकार के लिए बता दे कि अभी सरकार सिर्फ जमिन के नक्से को ऑनलाइन उपलब्द करा रही है नक्सा ऑफलाइन भी मिल रहा है इसे डेड़ से रुप्य का वुलतान करके आप डाक से भी मंगा सकते हैं बिहार में आप नहीं बचेंगे सराबी और धंदेबाज टोल फ्री नमर पर सिकायत करते ही 24 घंटे में होगी कारवाई बिहार में सराब पेने और बेचने वालों का बचना आप मुश्किल होने जा रहा है दरसल इनके किलाब कोई भी सिकायत आप पुलिस अधिकारी दबा कर नहीं बैठ सकेंगे सराब के मामलों में सिकायत करना भी अब आसान हो जाएगा गार बैटे एक टोल फ्री नमर पर सिकायत करते ही पुलिस विवाग सकरी हो जाएगा ऐसा हर सिकायत पर 24 घंटे के अंदर कारवाई करना थानेदार के मजबूरी होगी अगर समय पर कारवा उनकी बाड़ी खबर एगनो ने जुलाई सेशन के लिए रजिट्रेशन प्रक्रिया की सुरू ऐसे करे अपलाए इंद्रा गांधी नेशनल ओपन इनिवसिटी ने जुलाई सेशन के लिए ओनलाइन दाकिले की प्रक्रिया कल यानि 11 जोन 2021 से सुरू कर दी है ऐसे में जो उ उमिद्वार एगनो द्वारा संचालित बिविन प्रोग्राम में दाखिल लेना चाहते हैं वे एगनो की अधिकारिक बैवसाइड www.egno.se.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं